सश्रेकाल जी मैं तो अड़ी होस्ट प्रब सिम्रन कॉर्ट वाड़ा आज दे शो दे विछ बहुत स्वागत कर दिया आज जैसी गाल करांगे कैनेडा दी कैनेडा दे विछ गाल करांगे स्टडी वीजा बेसिकली किमे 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 अलिजबल हाँ आपा किमे क्राइटीरिया कि प्रोसीजर की है कि में अप्लाइ करांगे पर में ली जवापा गाल करांगे जए ड़ा पन साल तो बच्च्या दा पन साल ली बैन लाग रहा है कैनेडा दे ले उदे बारे विए जैसी गाल करांगे साधिया नाराज मौझूद ने मिस्टर जसमीत सिंह पाटिया फ्रम ला जड़ी काल जड़ी स्टूडेंट्स नो ख्याल चरखने चाहिए कि जदो अपसी फाइल लॉग इन कर दे हैं सानू पता होना चाहिए कि कंसल्टन्ट केड़े केड़े डॉकुमेंट साधी फाइल च लॉग इन कर रहा है कि सारे पैसे वीजा लगन तो बाद उत्थे अरशनीए जड़े का शरखनेटी चुछ कोई भी नुकसान नहीं होना तो अटे उत्ते 15 साल दा बैन लग लाग जाना है और यह भी हो सकता है कि 5 साल तो बाद थी मेस देंदा है की नहीं देन आध इना है डॉस पैसे वीजा लंग न तो बाद ता क Insultant तो जड़ी लवान क फाइल चे डॉकुमेंट क्यों सी बड़ जे तुसी कोई फेक डॉकुमेंट प्रडूस किता होया है तो उदे लिए तुसी की अब एक्स्पीनेशन दोगे तो सारे स्टुडेंट्स नोएक हाल रखना चाहिए है parceles फाइल सब्मिट हो रही है और जे इच डॉकुमेंट तुसी चेक करोंगे तुसी में डॉकुमेंट सवाल है बड़ जदो सी Canada स्टूड़ेंट वीजा अपलाई कर दे हैं असी पूल जानने अपनी फाइल चे मैंशन करना यहां सी अपने साल दा बैन लग जाएगा सी बैसिकली तुसी यह दसे अधाई फेक्ट्ट्च दोक्यमेंट्स और सेकिंड चीज़ जए पहला को रिफ्यूसल आज इस अधाई जरूरी है इस उसले पहला रिफ्यूसल आगी है तुसी सोबीच और मैंशन कर सकते हो पर चेड़ा फॉर्म है ग and you have to give reason for it like my visa was refused on these grounds right right yeah so you have to mention all these purpose in your file and fake documents the bilkul में सारे students नुकांगा कोई भी fake documents अपनी file बिच ना प्रदूस करो fake documents use करके Canada student visa land दी बिलकुल कोशिश ना करो जी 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 से दो चीज़ां बट नोट करन वाली है मेरे ख्यालनाल कि पहला refusal तोडी जी है प्लीस उसी अपने एजेंट अपने कंसल्टर नुँ दसो एसो बीच मेंशन करो प्लस सर ने जी में दस्या कि फॉर्म दे विच जरूर मेंशन करो fake documents समेशे ही लीगल हुंदे ने उता जरूर ओग काम ता बिलकुल करना ही नी चाहिदा उदे तो आवा सर तुसी कुछ कहन दे हो कोई वजय है कानडा स्टूरेंट वीजा ता तुसी प्रोसेस चेक करो कानडा स्टूरेंट वीजा ता प्रोसेस से कहन दा है कि ओफर लेटर सी सब तो पहला मंगावांगे ओफर लेटर आन तो बात ता नो पूरे साल दी फीस देनी प्रोसेस चेट वीजा चांस वदाना चाहन दे हो तो छे में ने थी फीस दे के भी चैनडा स्टूरेंट वीजा प्लाइगा सकते हो बट फीस देनी पहेगी तो कॉलेजी दी फीस तुसी दे ओगए फिर एक लोए अंदा कॉलेज तो जिडा की तोड़ी फाइल चे लगधा की पांच साढ़े पांच अलाग कर पिया जमा होंदा तो गरांटे इंफम इंवेस्मेंट सर्टिफिकेट जड़ा की कंपॉल्सरी हार फाइल चे लगएगा ही लगएगा उस बाद एक मेडिकल करना पैंदा स्टूरेंट नो जिरी कॉस्त आयां दी है चार काशार पैया मेडिकल करांत अब बाद 20 फीस होंदी है 20 फीस दे नार्ग फिंगर प्रिंट फीस होंदी है 250 डॉलर तो यह सारा खर्चा वीजा लगगन तो पहला है और जो तो असी अप्लोड कर दे हैं फाइल यह डॉकुमेंट्स मंगे जान दे हैं अप्लोड यॉर ऑफर लेटर अप् कि सारे पैसे वीजा लगगन तो पहला स्टूडेंट नो देने पेंदेने तो जे तुसी जैनुमें तरीक के अपना स्टूडेंट वीजा अप्लाई करना चांदे हो तो सारे पैसे वीजा लगगन तो पहला होंदे हैं कैनड़ा दे ना की बाद विच जी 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 प्राइब कर सकते हो और उते देख सकते हो कि पांच बारी छे बारी जड़े स्टूडेंट रिफ्यूज सी ओना था स्टूडेंट वीजा लैंड मांख इमिगरेशन तो लगा फिर केड़े कॉलेज स्टूडेंट वीजा अपलाएगे ता ए वी बहुत ज़्यादा मैटर करेगा तो अटे स्टूडेंट विजाज फिर उस तुबाद ऐसी काल करेगे सब तो ज़्यादा मैटर करेगी तोड़े फर्म तुसी सई टांगनल पर रहे हैं तुसी S.O.P सई तर करने जा रहे हैं और मैं future चेस program की यूज करांगा, जो जह सारियां चीज़ नहीं मैंशन कर रहे, कि मैं research किती हैं इस college बारे मैं इस college बारे चेक कुता है, इस इना प्राणा है college, और इते यह यह इते स्टूडन्ट नो एक सोपी वेच सो जे तौट इस नहीं कोई एहोजी चीज मैंशन तता नो वीजा रफ्यूजल दा सामना करना पहेगा, मेरे कोड़ इद्दा दे स्टूडन्ट साके मिलके गई हैं जिनना दे 90% सेवन बैंड हों दे बावजूद भी उनना वीजा रफ्यू सबको शो करो, पॉपस दखाओ, लिखो सारा कुछ, क्लियरली उस्चे कुछ छूपयानी होना चाहिएदा, कि एवी गाल साच है कि उस्चे लिखना है जरूरी है कि मैं तौडे मुल्क चाड़ी करना तो बाद में इंडिया वापस आमांगा में लिए थे वी जौब यह दो पाखनल सानों आप सोपी डिजाइन करने पहेगी, सिरफ असी यह मोटोर ही शो कहा सकते कि मैं उत्थे चलना और उस तो बाद में मुड़के नहीं आना, तो ताड़ यह सोपी इदन दा कुछ नहीं मैंशन होना चाहिएदा, इससे लिए सोपी लिखाई जन दी है, इससे लिए सोपी चेक किती जान दी हाई कमिशन तो कि स्टूडेट किनना जैनुएन है और किनना जदा पढ़ाईदे प्रती सीरियस हैगा, क्योंकि नॉर्मली यह तो जिनने बच्चे जा रहे ने हो और सिरफ ही सोच के जा रहे ने कि मैं उत्ते पहुंच रहे हैं और बस वर्क पर्मिट एक्स्टेंशन नहीं मिल रहे हैं जेरे स्टूडेंट्स ने कॉलेज चेंज किता से उनना वर्क पर्मिट नहीं मिल रहे हैं जेरे स्टूडेंट्स ने अपनी पड़ाई चतेयां नहीं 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 मिल रहे हैं जेरे स्टूडेंट्स ने अपनी पड़ाई तूसी फीस दिटिती है, सो सब तो बड़ा हर जानना की है, सपोसरी रेयट ची, कि काॉलिई दी, समेश्टर थी पीस तिन तो चार लाग लिपी आ, वे बिलकुल 0 हो गई, तूसी पारट डाइम का मगर के चाहे दो लग खर पईया कमाले होना है पर जड़ा तुसी तीन चार लग खर पईया फीज दितनी सी ओ तनो दबारा परनी पहेगी तनो कोर्स दबारा तो शुरू करना पहेगा जो तो टोड़ा वीजा खतम हो जाएगा ओधी एक्स्टेंशन ली भी तनो दसना पहेग उनना सब तो सोल परपस की है पढ़ाई करना पढ़ाई ते इंपोर्टेंस देनी जे तुसी अपनी पढ़ाई ते इंपोर्टेंस नहीं दे रहे तता अनू कैनडा तो वापस पे जया जा सकता है तानू स्टूरेंट वीजा ते डिपोर्ट भी किता जा सकता है जे तुसी लीगल कुई काम क्राइम कर दे फड़े जान दे हो तुस्य ओवर टाइम काम कर दे फड़े जान दे हो ति अनूछ चाहिएँ तक आनू कैनडा तो वापस पर जया जा सकता है बेसिकली डिग्री इस इंपोर्टेंट सर नाली गल कर लेने एकमिंग टेक्स दी जड़े पेचे हुन अप्लाय करने सोच लेने प्लस चुधा रिजल्ट में भी अवेटेड होवे यां आ गया है ओ किद्धा अप्लाय कर सकते हैं नेक्ष्ट मंथ लैंडमाग इमिग्रेशन स अप्लाय कर सकते हो जिए स्टुडेंट स्कोल आइलेट्स रिजल्ट है पर अपने प्लस तुधा रिजल्ट दे वेट कर रहे हैं और कंडिशनल अपना अप्लाय कर सकते हैं किसे भी कनेडियन कॉलेच युएस से थे कॉलेच अस्ट्रेलिया थे कॉलेच जर्मनी विच रिजल्ट होना ज़िए और कर साधा यहां तुधा पसपोर्ट तो यह जिए से आपना इसल्ट कंडिशनल राखने बचसा कर सकते हो सो 10th प्लस टूदा रिजल्ट पेंडिंग है, आयलेट्स और पासपोर्ट जिन आरे तुसी एक conditional offer letter अपलाए का सकते, जी जी, काम्याप या सर, conditional offer letter जी बच्चा पहला है, जी बिल्गुल जी तुसी conditional offer letter ले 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 ले, तुसी make sure कर ले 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 की, तुसी कैनड़ा जाना चाल जी जी, कोई यदी fees भी हुन दिया, structure की है सर, सार, फी, offer letter दी, fees 100 डॉलर तो लेके 200 डॉलर तक हुन दिया है, कुछ colleges waiver भी दे रहे है, जी में आज के लिए लैम्टन कॉलेज, free of cost offer letter दे रहे है, नाइगेरा कॉलेज, HDA students, free of cost offer letter दे रहे है, Cambrian College, free of cost offer letter दे रहे है, Toronto campus, which loyalist college, free of cost offer letter दे रहे है, सो काफी सारे इदना दे college भी है जी, free of cost offer letter दे रहे है, और काफी सारे इदना दे colleges भी है जी, fees चार्ज कर रहे है, जी फी 100 डॉलर, मतलब 5,000 पे तो लेके 10,000 दे, विच विच वेदी करेगी, सो बट students लो ख्याल रखना चाहिए है, कि कोई भी offer letter दे fees 25,000 पन्याहँजार नहीं हों दी, क्योंकि offer letter दे ना दे भी, students तो 25,000 पन्याहँजार कई ले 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 आ जानता है, जी, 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 सर जी भी तुसी इन्ही वधिया गाल किती, concentration सानो study दे रखनी चाहिए है, बच्चे दे refusals बारे गाल किती, Canada चे बेसिकली जो study visa ले बच्चे ने अपलाई करना है, केडिया केडिया मुल चीजा तो तो त्यान रखे, ते refusals तो बचे, सब तो पहला दानो यह त्यान रखना चाहिए है कि जड़ा तो ना consultant है, उन्नों किन्ना तजर्बा है, किन्ना experience है, लास्ट इंटेक चो उस consultant ते किन्ने वीजा लग के आए, चेड़े colleges से तानो पेज रहा है, ओस college demand है गी है, students दी demand है ओस college ओस शेर विच इद्दा दी कोई demand है गी है, कोई सरकार वलनों, कोई Canada सरकार वलनों, कोई ओधे program चलाया जा रहे है, जिमें Atlantic AIPP program चलाया जा रहे है, जिमें RNIP program चलाया जा रहे है, Alberta PNP program चलाया जा रहे है, तो इनना सारे programs ती knowledge होनी तानो जरूरी हैगी है, क्योंकि ये सारे programs future विच जद तुसी PR अपलाय करोगे, तानो कोई problem नहीं आएगी, तो इस सारी चीज जान दा students नो ख्याल रखना चाहिए है, उस तो बाद course, जिरा course तुसी choose कर रहे है, ताड़ी पड़ा इन related है गया है, और जो पड़ा इना related नहीं भी है गया है, तो course तानो क्यों दिता जा रहे है, तो इस सारी चीज जान दा तिया हम रखना बहुत ज़्यादा जरूरी बन जान दा एक student ली, तांकि एसी एक refusal नो avoid कर सकीए, जी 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 विच विच वड़ा रोल आफ एजेंट तो सव विच वच्ची बच्चे अनो refusal लाग के आ रही है, तो ID rates consultant दा रोल बहुत ज़्यादा वाद गया है, तो बहुत सारे students सोच दे हैं कि मैं कि तो हम भी अपना student visa प्लाए कर लाँगा और मिनो visa लाग जेगा, पर मैं daily दे 5 student इतना दे मिल रहे हैं जड़े कि refuse होके साथ जड़े करदा students वासता है, जब आधत है कि हार तो तीन मिने बाद मैं personally Canada विजट करदा है, वक्षवक्ष विजट करदा है, वथो colleges पुछना कि साथे students नो कितना दी support मिलेगी, तो यह सारी चीज जाना students नो त्यान रखन दी ज़ूरत है गी है, ज़ो आपना Canadian student visa प्लाए कर बैंदी सर अप अगाल कर रहे सिगे, पांथ साल दा बैंदी लाग रहे हैं ना, इन जन्यूनिटी सब तो बड़ा कारण है कि लिगल दॉक्वेंट से फेक डॉक्वेंट्स लगाते, इस दे विच्वी क्योंकि वीजट आफिसर बहुत अच्छी तरह पैचान जाना है कि आये, कमिशनर है जिनन ही तानों वीजा देना है और उन्ना नो पूरी नौलेज हैगी है और देख के डॉक्वेंटन दॉक्वेंटन हो दा सकते हैं, दूरो देख के डाल सगरें एक है इस डॉक्वेंट पॉरिशनल है जड़े कि बहुष सारे इसस्तुरें श्टुदिंट वीजा अपलाई करूँ जी जी साड़े कौल एवी क्वेशन जान देने के वीजा ओफिसर दे अग्या से की में पेश हुई है की में आंसर करिया है तो अड़ी कमपनी ओदे लिए वी तो नू गाइड़े लिए तो नू गाइड़े कर रहे हैं तो नू ए चीज ख्याल रखन सब्सक्राइड़े की जड़ी तड़ी फाइल है वो बहुत तरीके ना लगे तांकि उत्ते वीजा लगे आवे जी जी इंग्लिश दे विच कहांदे ने 70 पसंट जे मार्क्स नहीं तो विदाव टाइल्स भी थोड़ा लग सग्ड़े है तो नहीं है ओवरॉल छे बैंड य इस वाली एड्स दावी बिल्कुल इग्नोर करो बिल्कुल कोई रूल नहीं है गार कि विदाव टाइलेट वाले स्टुनेंट नों कैनड़ा स्टूट वीजा मिलेगा जी प्लेश नों लेकर रिजड़ी ती गाल कालने असर बच्चे कहन देने कि असी स्ट्रेक करांगे कि चेक करें कि वीजा व शेर वीच लगे आ रहे है कि नहीं है वो शेर विच किर्दा वीज अपृवल रेट आ रहे ने ओ शेर च कितना दी प्रफाइल डा वीजा लगे आ रहे है तो यह सारियां चीजां नों ख्याल रखना चाहिए जब आपना स्टूड़ेट वीज वीजा बिल्कुल इंट इंड दी कोई बिल्कुल गाल नहीं है कि क्योंकि आज दी रेट चे चे जे कैनड़ा देखिया जाए तक कोई भी कॉलेज होए कोई कटो कट नहीं था पांच तो साथ जार इंडियन स्टूडेंट पाड रहे है सो चीज जिगाल करिए कि सपोर्ट हैगा कि उत्ते किसी दी सपोर्ट नहीं मिलेगी यह उत्ते जागे सानू ओप्रा लगएगा यह सानू इदन लगएगा किसी आउट अफ प्लेस हैगे हैं वो सी 15 साल पराणी गाल कर रहे हैं कि आज तो 15 साल पहलना हो कैनड़ा विच काट स हार शेर वेच जेरी भी तड़ी नसेस्टी दी चीज है उस सारियां मिल रही हैं तो इद्धा दी कोई प्रॉब्लम नहीं आंदी उस तो बावजूद इंटरनाशनल डिपार्टमेंट सेट किता होया हार कॉलेज ने जिदे विच जागे तो नों कोई प्रॉब्लम आंदी ह दूसी हेल्प माग सकते हो जी बेसिकली तुसी यह कह रहे हो कि सुपोर्ट ऑफ रेल्टिवेश जे पिछ तुसी अपनी जॉब ऑपर्चुन्टीज नूं साइड नागाव दो अपनी आत्या आन कॉंसने रखो प्राइटे तुसी दिगरी कार रही हो थे तो अटी किनी दि तुसी के चीज समझो कि चे तुसी आज स्टूड़न्ट नूँ बॉंबे पे इदो आज दिली पे इदो पंजाबतों तब पांच देन चोथे वी काम नहीं मिलना डाँ तुसी कैनड़ा पेज रहे हो काम ते साथी कंसंट्रेशन नहीं होनी चाहती आज़ी क्योंकि आणवाले टाइम वेज कैनड़ा वो सारे स्टूडंस नूँ डिपोर्ट करेगा वापस पे जेगा जेडिया अपनी पडाई टांग नहीं करणगे जी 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 हुन में टॉपिक ते सर अपा गल कर दे हैं बैन जिना दा आ गया पांच साल दा होना नो कब रांदी लोड़ दी मितलब उना लिख की की ऑप्षेंट पांच साल तक नहीं अपना स्टूनेंट वीजा अपलाए का सकते हैं वो किसे होर कंट्रीज बेशक अपलाए क अपना स्टूनेंट वीजा नई ही कर सकते हैं मतलब उप्षिंस डूजीए निए के अपना स्टूनेंट वीजा अपलाए का सकते हैं मिन्हों नहीं लगता है कि जै तुन सी कोई फेक डॉकमेट प्रडूंनना तक तो फेक्षन कमेसे साल भी जाहिए कょ रूदे टूप बिल कोई भी कोई भी एद्धानी चीज अपनी फाइल चे ना लाओ जेड़ी चे तुसी आप पे कर्वेंस नहीं है और चूट बोलके कोई भी फाइल वीज ओफिसर नू ना प्रडियूस करो ता कि तानू पांच साल दा बैन लाग सके क्योंकि ओधा कोई वी तोड नहीं है गा ज तो दीज जगा गया है एडल्बबलम सो दियाने कर झाथ ओंधानी एफैथे शूंट नहीं से लिस्टेंट कर देशल कट नहीं है पर फिर अपने प्रॉबलम फेस करनी पैर यह एक फार एप टो टीप्स दस दो बचल नहीं बैन तो बचल नहीं बचल नहीं बेसिकली टिप मैं सारे स्टुनेंट्स में ही एडवाइस करांगा जित उसी रेफ्यूजल तो बचना चांदे हो ताइक कंसल्टेट उन्हों जूज करो जिन्नों बहुत तुजर्बा है गया जिदे तुसी चेक करो कि पिछले इंटेक विच किन्ने वीजा लगके आई सी दुज्या जुरू बैन वास्ते मेरी सारे स्टुडेंट्स नोई ही एडवाइस है कोई भी फेक डॉकुमेंट अपनी फाइल ची प्रड्यूस ना करो उन समाह और इजासत नहीं दे रहे है स्वाल जबाव अग्यत हो रही है सर थैंक यू सो मच सारे शो देविच ओलनी चाहिए दिया होप इंफर्मेशन साथे सारे लिए बहुत बेनिफिशल रही होईगी ते आपना मिस्टेक्स तो बचांगे रिफ्यूजल्स तो बचांगे उन समाह और इजासत नहीं दे रहे है कल होड सवाल जबाब लाके तोड़े समने फेर हाजर हुआंगे मैंनो प्रा